आज धन तेरस का पर्व है, इस पर्व पर लक्ष्मी की भक्ति होती है, लक्ष्मी राधा बामान्ष संभूता महा लक्ष्मी बभूब हादा शास्त्र कहते हैं कि निराधा रानी के बाएं अंग से महा लक्ष्मी प्रकट हुई और स्रीकृष्ण के बाएं अंग से महा विश्नु प्रकट हुए और यह भी कथा है कि वैसे तो जैसे भगवान अनादी है ऐसे लक्ष्मी भी अनादी है लेकिन लीला की दृष्टी से एक बार समुद्र मन्थन हुआ था उसमें भगवान भी थे और मंदरा चल परबत था और बासु की नाग था और एक तरफ देवता एक तरफ राक्षस मत रहे थे उस परबत को उससे 14 रत्न निकले थे तो उसी में एक रत्न थी लक्ष्मी साब ब्रह्मा विष्णू शंकर्स इंद्र भरण कुबेर साब देवता और बड़ी बड़ी पावर उस समय एकत्र थे समुद्र मन्थन देख रहे थे तो जब अम्रित निकला तो सब पीने को तयार हो गए और जब बिश निकला तो सब भागने लगे उसके एक गैस से तो खायर उसको तो शंकर जी ने अपना गले में धार्ण कर लिया विष्ट को अम्रित को तिकडम करके भगवान ने देवताओं को पिला दिया आज ही के दिन धनमंतरी प्रकट हुए ये बाइद्य थे देवताओं के इलाज के लिए ये प्रकट हुए थे धनमंतरी तो ये भी देवताओं को पक्ष में चले गए अब बची लक्ष में तो लक्ष में ने सब देवताओं को देखा कि किसको भर बनाऊं पती बनाऊं क्वचे चिराजुर नहिशी ललक्षणं क्वचे तदप्यस्ति नवेद्यमायुशा यत्रोभयं देखा कि कुछ पर्सनेलिटीज ऐसी खड़ी है जो बड़ी उमर वाली है मारकंडे वग्यारा लेकिन वो प्यारवार नहीं जानते उदासीन संत हैं तो उनके गले में माला डालें उनको पती बनावें वो अपना ब्रह्म का ध्यान करें बीबी से कोई मतलबई न रखें क्या फाइदा और जो प्यारवार को जानते हैं ऐसे कुछ हैं लेकिन उनकी उमर का ठिकाना नहीं हिरन कशुपू अगेरा राक्षस थे भी थे वहाँ कम उमर जाएं यत्र भयम सत्र जसो प्यमंगला और जिसमें दोनों गुण हो उमर भी अनंत काल की हो और प्यारवार भी जानते हो आईसो में मैंने चुना भागवान शंकर है लेकिन उनका बेश बड़ा भयानक है देख के डर लगेगा बड़ बड़ भयानक सर्पलपेटे है भूतों के साथ रहते है खोपड़ी की माला पहिंते है और बेबी कुछ जचे नहीं एक स्री कृष्ण है उनमें सब अच्छाईयां भी है प्यार भी समस्ते है शील मंगल भी है अनंत उमर भी है लेकिन वो मेरी ओर देखी नहीं रहे बार बार मैं उनकी ओर देख रही हूं वो अपना और तरब देखते हैं जान बूज के अनाधिकाल की जो धर्म पत्नी है उनको वो देखी नहीं रहे हैं ना देखे हैं हम तो इन्ही को माला पहना देंगे जब माला पहन लेंगे ये तो सोचना पड़ेगा इनको क्योंकि ये भक्त बत्तल तो हैं इनमें गुण है ये जो जीव जितना प्यार हमसे करता है हम भी उससे उतना प्यार करते हैं पहना दिया तो भगवान ने अपने बाएं तरफ लक्ष्मी को सदा रख रखा है सदा बाएं तरफ और दाहने तरफ कौश्तुभ मनी और भीच में ब्राह्मन भ्रिगू का चरण चिन तो भीच में वो चरण चिन है और बाएं तरफ लक्ष्मी है चला पि लक्ष्मीर नजहात तत जत पदम लक्ष्मी बहुत चंचल है इस अंसारी लक्ष्मी जो आप लोग पैसे को कहते हैं इसको तो आप देखते हैं इन्हें कितनी चंचल है आज दुनिया में मंदी आ गई है सारी दुनिया में दो सव देशों में कुछ देश तो दिवालिया हो चुके अब कुछ होने वाले हैं अब बाकियों का भी बुरा हाल है अमेरिका सरी के देश का कई बैंक फेल हो गए हमारे देश में खरब पती ये बड़े बड़े आधे हो गए जो तीस खरब के थे वो पंद्रा खरब के रह गए यानि वो लक्षमी यहां वहां घूमती रहती है एक नोट को आप देखते हैं न बड़ा मटमेला हो गया है ये मटमेला क्यों हो गया है हजारों हाथों में गया है उसने उसको दिया उसने उसको दिया उसने उसको दिया उसने फिर बैंक में गया फिर वहां से आया फिर वहां गया घूम रहा है वही तो लक्षमी इतनी चंचल होते हुए भी और भगवान के पास ते नहीं भागी उनके भाएं तरफ सदा रहती है अब जड़ा अपने संसार को देखो कैसे अजीब लोग है हमारे संसार में ये बड़े-बड़े पैसे वाले वो दुकानदार हो छोटे-छोटे या बड़े-बड़े खरपती हो ये लोग इस दिवाली पर हिसाब करते हैं और अपने बही खाता में लिखते हैं सदा लक्षमी सहाए सदा कुबेर सहाए लक्षमी सदा हमारे पास रहें कुबेर सदा हमारे पास रहें ये पंडित लोग जो पूजा कराते हैं आपके यहाँ शादी ब्याह में जग्य वगैरा में तो पूजा के बाद में एक शलोक बोलते हैं यान्त देव गणाह सरवे पूजा मादाय मामकीम सद देवता अपने अपने धाम को जाओ हम पूजा कर चुके पहले बुलाते हैं न गणेश जी दुर्गा जी और सोड़ समात्रिका नवग्रह और अंत में कहते हैं सब लोग जाओ लक्ष्मीम कुबेरंच बिहाए लक्ष्मी और कुबेर तुम दोनों रहो और बाकी लोग जाओ फिये कितने अजीब लोग हैं अजीब अजीब माने समझते हैं आप लोग न जिनकी खोपड़ी उल्टी हो वो अजीब होते हैं भगवान सबसे अधिक अजीब हैं क्योंकि वो अन्यथा कर्तुम समर्त हैं वो आख से सुनते हैं कान से देखते हैं अजीब है न तो ये हमारे संसार के लोग भी अजीब हैं और इनको बताने वाले पंडिजी वगेरा भी अजीब हैं इनको ये नहीं पता है कि लक्ष्मी बिना भगवान के कैसे रहेंगी वो तो सदा भगवान के बाये तरफ रहती हैं जब तुम भगवान को भेज रहे हो कि सब जाओ अपने अपने लोक में और लक्ष्मी तुम रह जाओ तो लक्ष्मी कहेंगी तुमारा दिमाग खराब है मैं अपने पती को छोड़ के तुम्हारे आ रह जाओ ये तो संसारी इस्त्री को भी अगर कोई ऐसे कहे यहाँ जितनी इस्त्रियां आई हैं वो सब रुके हैं हमारे घर में और जितने पती आए हैं वो जाए अपने अपने घर तो लोग पिटाई कर देंगे यह पागल हो गया है तो लक्ष्मी तो तभी रहेंगी जब भगवान को बुलाओ नो कोई नहीं लिखता वही खाता में राम सहाए श्री कृष्ण सहाए भगवान सहाए लक्ष्मी सहाए कुबेर सहाए यह लक्ष्मी कैसे रहेंगी भगवान के बिना अब कुबेर कैसे रहेगा ओ तो सर्वेंट है तुर्शिदास ने लिखा है बड़ा मज़ेदार बिंध्यन इंधन पाईए सागर जुरेन नीर और परे उपास कुबेर घर जो बिपक्षर घुबीर अगर भगवान को आप नहीं मानते और एक उबेरो लक्ष्मी की भक्ति करते हैं तो आपका क्या हाल होगा बिंध्या चल पहाड में इतने बिख्ष हैं और खाना पकाने को लकड़ी नहीं मिलेगी आपको कितना पानी भरा है समुद्र में उंगली डुबोने को भी पानी नहीं मिलेगा और अनन्त धन है कुबेर के पास लेकन वहाँ उपवास सुरू हो जाएगा फाके पड़ेंगे तो लक्ष्मी और कुबेर कोई भक्ति कर रहे हो और भगवान को बिदा कर रहे हो ये अजीब लोग है ने है ये कृपालू बोला है और कोई नहीं बोला आज तक हाँ सब पूजा करवाते हैं और लक्ष्मी को सिड़ जुकाते हैं और एक बात और बताएं आपको बड़ी मजेदार कि लक्ष्मी तो भगवान की अंतरंग शक्ति है दिव्यानंद उनके पास है और ये माया को लोग लक्ष्मी कहते हैं माया को ये जो संसारी संपत्ति है सोना चांदी रूपया मकान जमीन इसको कहते हैं लक्ष्मी वान है ये पड़ा धनवान है इसलिए लक्ष्मी वान है लक्ष्मी पती है ये लक्ष्मी नहीं है ये तो माया है संसारी बस्तु तो माया कहलाती है ये प्रिथवी है न इसी से तो पैदा हुआ सोना चांदी हीरा जितना भी आप लोग बयभाव कहते हैं ये पध़र सब है न ये मिठ्टी से तो बने हैं सोना कहां से निकलता है इसी प्रिथवी से चांदी इसी प्रिथवी से धीरा इसी प्रिथवी से वो जिसके पास अधिक हो गया ओ लक्ष्मी पती हो गया, वो तो माया पती है, लक्षमी पती नहीं है कोई, लक्षमी तो भगवान की अंतरंग शक्ती है, वो तो दिव्यानंद देती है, material नहीं, spiritual happiness, लेकिन सब अजीब हैं, अजीब काम करते हैं, और चला आ रहा है परमपरा बश कुसी प्रकार, तो आप लोग समझे रहिए, कि आपको राधाकृष्ण की भग्ती करना है, अनन्त कोटी, धुरगा, लक्षमी, कुबेर, साथ अपने आप भागे आएंगे, आप सुप्रीम पावर की शरण में रहें, और सब क्यों अपने आप बिना बुलाएं, आने दें, डरें नहीं, लेकिन किसी का आपमान नहीं करें, हाँ, सबको नमस्कार है, लेकिन मन बुद्धी का समर्पन, श्यामा श्याम और उनके जन गुरु के प्रति होना है, ये रहस्त्य आज धन तेरस को आप लोग मस्तिश्क में रख लें,